9.2.1 धातों का वायू में दहन करने से क्या होता है? अधिक सक्रिय धातों जैसे सोडियम, पोटेशियम तथा लीथियम ऑक्सीजन के साथ शीगरता से क्रिया करती हैं. खुले में रखने पर ये हवा की ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर ऑक्साइड बनाती हैं. इसलिए इनका ऑक्सीजन से संपर्क रोकने के लिए इन्हें किरोसिन में रखा जाता है. सोडियम तथा पोटेशियम के ऑक्साइड जल में घुल कर शार बनाते हैं. 4 Na plus O2 is equal to twice Na2O. Na2O solid plus H2O liquid is equal to twice NaOH aqueous. पोटेशियम के साथ होने वाली अभिक्रिया का संतुलित समिकरण लिखिये. हम जानते हैं कि कुछ कम सक्रिय धातू जैसे मेगनीशियम हवा की ऑक्सीजन के साथ धीरे धीरे क्रिया करती है तथा गर्म करने पर सफेद लौक के साथ तेजी से जलती है. इसी गुण धर्म के कारण मेगनीशियम का उप्योग आतिश पाजी में किया जाता है. क्रिया कलाप 3 निर्देश मेगनीशियम के फीते के दहन से उत्पन चमक तथा धुआ आँखों के लिए हानिकारक होता है. अता सावधानी रखें. मेगनीशियम फीते का 3-4 इंच लंबा टुकडा लीजिए. यदि उस पर सफेद रंग की परत जमी हो तो उसे तनू-SCL में डुबो कर सफेद परत मेगनीशियम आउकसाइड हटा लें. ध्यान रखें कि मेगनीशियम को तनू-SCL में डुबा कर तुरंत निकाल लें. नहीं तो सफेद परत के अलावा मेगनीशियम भी अमल से अभिक्रिया करने लगेगा. उसके पश्चात उसे फिल्टर पेपर से सुखाएं और चिम्टी से पकड़ कर इस्पिरीट लेंप की सहता से गर्म करें. चित्र दो-मेगनीशियम फीते के जलने पर बने सफेद रंग के धुएं मेगनीशियम ऑक्साइड के समीप गीला लिटमस पेपर रख कर उसकी प्रकृती की जाच कीजिए. मेगनीशियम ऑक्साइड की प्रकृती अमली है अत्वा छारिये. हेलो बच्चों, इस अध्याय में रसाइनिक अभिक्रिया के लक्षन और उसके प्रकार को समझने के लिए हम बहुत सारे ग्रिया कलाप करेंगे. तो चलिए हम इस क्रिया कलाप से अपनी शुरूवात करते हैं. इस क्रिया कलाब के लिए हमें जिन चीजों क्या उशक्ता होगी उसमें सबसे पहले ये देखिए मेरे पास ये है Magnesium Ribbon जो लगबग 2 cm लंबी है और इसे हमने चिम्टी की सहता से इस प्रकार फसा रखा है और ये देखिए स्पिरिट लेम इसको जलाने के लिए माचिस पानी पैटर डिश और देखिए ये क्या है मेरे पास ये है लिटमस पेपर ये नीले रंग का और एक लाल रंग का इसकी ज़रत हम में कप पड़ती है बिल्कुल सही वीलियन की प्रकृती जानने के लिए कोई वीलियन जो है वो अमली है या छारी इसकी जानकारी हमें लिटमस पेपर की सहता सही होती है तो चलिए क्रिया कलाप की शुरुबात करते हैं और इस प्रिट लेम को जला लेते हैं देखिए इस प्रेटलम जल गया है और अब इस मैंगनिशियम रिबन को हमें जलाना होगा पर बच्चों ध्यान रखें कि जो मैंगनिशियम रिबन है इसे प्रयोग से पहले आप रेतमाल पेपर से रगड़ कर अच्छी तरह साप कर ले और साथ ही आपको ध्यान रखना होगा कि इसे जलाते समय आप अपनी आखों को जितना हो सके उतना दूर रखें मैंगनिशियम रिबन को हम जला रहे हैं यह देखें यह मैंगनिशियम रिबन सफेद धूएक साथ जल रही है हमें अपने आँखों को दूर रखना होगा और यह जो राख हमें प्राप्त हुई है इसे हम पैट्री डिश में प्राप्त कर लेते हैं कि दिखिए है यह पैट्य डिश में हमें यह राख प्राप्थ हुई है इस परिक्षन के दौरान क्या आपने मैगनिश्यम की अवस्था में कोई परिवर्तन देखा और साथ ही देखिए कि पेटर डिश में यह जो राख प्राप्त हुई है यह क्या है मैंगनीशियम को जब हमने जलाया तो वाईयो में उपस्तित ऑक्सीजन के साथ उसके अभिक्रिया हुई और मैंगनीशियम ऑक्साइड एक नया उत्पाद हमें प्राप्त हुआ इस उत्पाद का जब हम जली वीलियन बनाएंगे तो हमें यह देखना है कि उस वीलियन के प्रकृति कैसी होती है चलिए इसके लिए थोड़ा सा पानी जो है वो हम इस राख में डालते हैं और इसे हमें अच्छी तरह से मिलाना होगा इसको मिलाकर जली वीलियन जो है हम प्राप्त कर लेंगे ग्लास रोट की सहाइता से इसे अच्छी तरह से मिला लीजे यह वीलियन हमारा प्राप्त हो गया है अब इस वीलियन की प्रकृती जो है वो हमें जाचनी है कौन मदद करेगा हमारी लिटमस पेपर बिलकुल सही हम नीले लिटमस पेपर से शूरू कर रहे है नीले लिटमस पेपर को इस वीलियन पर इस परकार से हमने डाल दिया है अब हमें देखना है कि इसके रंग में कोई परिवर्तन हो रहा है या नहीं हो रहा है देखिए मुझे तो इसमें कोई परिवर्तन दिखाई नहीं दे रहा है ठीक है चलिए लाल लिटमस पेपर की बारी है लाल लिटमस पेपर ये ले लिया हमने और इसको इस वीलियन में डुबा दिया देखिए इसमें तो परिवर्तन दिखाई दे रहा है लाल लिटमस पेपर जो है वो नीला हो गया है तो हमने देखा कि यह जो वीलियन है यह शारी प्रकृति का है किसी भी रासायनी कभी क्रिया में अभिकारक जो होते हैं उनकी कभी-कभी अवस्था में भी परिवर्तन होता है और हमें नए उत्पात भी मिलते हैं समाने ताप पर जिंक, लेड और अलुमीनियम धातु में भी वायू की ऑक्सीजन से अभिक्रिया कर ऑक्साइड बनाती है जो इन धातु की सतह पर पतली परत बनाता है यह परत धातु को और ऑक्सिक्रित नहीं होने देती अधिकतर धात्विक ऑक्साइड शारिये प्रकृती के होते हैं कुछ ऑक्साइड जैसे जिंक ऑक्साइड तथा अलुमीनियम ऑक्साइड उभह धर्मी होते हैं यह ऑक्साइड अमल तथाशार दोनों के साथ क्रिया कर लवन तथा पानी बनाते हैं कॉपर का दहन नहीं होता लेकिन कॉपर पर कॉपर ऑक्साइड की काले रंग की परत चड़ जाती है चांदी तथा सोना धातुएं उच्च ताप पर भी ऑक्सीजन से अभिक्रिया नहीं करती हमने देखा कि पोटेशियम, सोडियम तथा लीथियम धातुएं अधिक क्रियाशील हैं मैगनीशियम धीमी गती से अभिक्रिया करता है आईए अन्यधातुओं की क्रियाशीलता का क्रम देखने के लिए कुछ और अभिक्रियाएं देखते हैं